गूगल का अगस्त 2025 स्पैम अपडेट रोल आउट होना शुरू हो चुका है और गूगल ने गूगल सर्च कंसोल के एक्स हैंडल पर इसकी इंफॉर्मेशन शेयर की है। गूगल ने लिखा है कि इस अपडेट को रोल आउट होने में कुछ हफ्ते का टाइम लगेगा और इसकी पूरी इंफॉर्मेशन आप गूगल सर्च स्टेटस डैशबोर्ड पर देख सकते हैं। जून और मार्च कोर अपडेट्स के बाद ये इस साल की तीसरी अपडेट है। इससे पहले गूगल ने दिसंबर 2024 में स्पैम अपडेट को रिलीज किया था। हालांकि दो कोर अपडेट्स इससे पहले रिलीज हो चुकी हैं। इस अपडेट के बारे में गूगल ने ज़्यादा इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की है, लेकिन ये जरूर कहा है कि ये एक स्पैम अपडेट है। साथ ही सर्च स्टेटस डैशबोर्ड पर स्पैम अपडेट के पेज को भी लिंक किया गया है। तो ये वो गूगल का ट्वीट है जिसके अंदर गूगल ने अगस्त 2025 स्पैम अपडेट के बारे में इंफॉर्मेशन दी है और यहाँ पर लिखा है कि इसको रोल आउट होने में कुछ हफ्ते का टाइम लगेगा। अगर आप इस सर्च स्टेटस डैशबोर्ड को ओपन करेंगे तो यहाँ पर इसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। 26 अगस्त को लगभग नौ बज के दो पी डी टी टाइम जो है उस पर ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर अवेलेबल हुई थी और ये जो है स्पैम अपडेट का एक लिंक दिया गया है। अभी स्पैम अपडेट में गूगल ने बोला है कि वो स्पैम को कंटिन्यूसली डिटेक्ट करते रहते हैं और उनका ये जो काम है वो चलता रहता है और इस पूरी जो अपडेट्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन आप स्टेटस डैशबोर्ड पर ही देख सकते हैं। जैसे कि गूगल यहाँ पर पहले से बोलता आ रहा है कि स्पैम ब्रेन को यूज़ करके वो स्पैम को प्रिवेंट करते हैं और दूसरी स्पैम पॉलिसीज़ के बारे में भी यहाँ पर एक लिंक दिया गया है। तो मैं आपको पहले डिटेक्टिंग जो स्पैम जो लिंक है उसके बारे में बता देता हूँ। तो गूगल कहता है कि वो कंटिन्यूसली स्पैम को पकड़ता रहता है और हर रोज 4000 करोड़ स्पैमी पेजेस को वो डिटेक्ट करता है और जब वो उनको डिटेक्ट कर लेता है तो वो कई तरीके से इन्हें रोकता है। एक ऑटोमेटिक ऑटोमेटेड डिटेक्शन है जिसमें आपको पता नहीं चलता है, ठीक है। और जैसे कि our automated system can detect the vast majority of spam and keep it out of your top search result, similar to how a good email system. तो मैनुअल रिव्यू में क्या रहता है कि ये आपके पेजेस को मैनुअली रिव्यू करता है। तो मैनुअल रिव्यू जब करता है और मैनुअल जब आ, आप, आपके पास इंफॉर्मेशन आती है तो गूगल सर्च कंसोल के अंदर वो इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो भी है कि मैनुअल आपको अगर कोई पेनल्टी लगती है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ मिलती है। रिकंसिडरेशन उसके बाद रहता है, जब आपने अगर कुछ चेंजेस को अपडेट किया है तो आप उसको सबमिट कर सकते हैं। और अभी यहाँ पर इन्होंने कुछ बोला है कि ये लोग वेबसाइट ओनर्स के साथ भी बातचीत करते रहते हैं और इस पर ये काफ़ी इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा ट्रांसपेरेंसी एंड सिक्योरिटी के लिए गूगल कहता है कि वो काम करता रहता है। जब 1999 में गूगल ने पेज रैंक नाम का एक सिस्टम जब पब्लिक किया था, एल्गोरिदम का एक पार्ट था वो, तो उस उसके बाद लोगों ने पेज रैंक को बढ़ाने के लिए जो लिंक्स को बाय करना शुरू कर दिया था। जब लेकिन धीरे धीरे जैसे ही एक जो टेक्नोलॉजी है वो इवॉल्व हो रही है तो स्पैम जो है वो कम होता जा रहा है, क्योंकि अब गूगल पहले से कहीं बेटर तरीके से स्पैम को पकड़ पा रहा है। इसके साथ ही स्पैम पॉलिसीज़ का भी लिंक दिया गया है, तो ये मैं काफ़ी बार कवर कर चुका हूँ और स्पैम पॉलिसीज़ क्या है इनके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, तो वो वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर दे दूंगा। इस अपडेट के बाद आपकी वेबसाइट का ट्रैफिक गिरेगा या उठेगा ये आगे आने वाले दिनों में ही पता चलेगा, लेकिन जिन वेबसाइट्स का ट्रैफिक पिछली अपडेट में गिर गया था उनके ट्रैफिक के रिकवर होने के चांसेस हैं, लेकिन तभी जब उन्होंने गूगल की पॉलिसीज़ के हिसाब से कंटेंट के अंदर चेंजेस किए हों या फिर बैकलिंक्स जो हैं स्पैमी बैकलिंक्स को कम किया हो, मतलब जो भी स्पैम की पॉलिसीज़ हैं उनको फॉलो किया हो, तो चांसेस हैं यहाँ पर कि आपकी जो लोस्ट ट्रैफिक है वो रिकवर हो सकता है। ब्लॉगर्स और कंटेंट क्रिएटर्स एआई ओवरव्यूज और गूगल के AI mode की वजह से गूगल से बहुत परेशान हो चुके हैं और अब गूगल ने इस परेशानी को थोड़ा कम करने के लिए एक अपडेट रिलीज किया है, जिससे ब्लॉगर्स या पब्लिशर्स की वेबसाइट पर पहले से ज़्यादा क्लिक आ सकते हैं AI mode के थ्रू, क्योंकि गूगल विजिटर्स की वेब ब्राउजिंग और लिंक क्लिक करने की आदतें थोड़ी सी बदलने जा रहा है। तो अब गूगल का जो AI mode है वो लोगों को आंसर्स तो देगा ही देगा, लेकिन उन आंसर्स के अंदर कॉन्टेक्स्ट बेस्ड लिंक भी ऐड कर देगा, यानी कि लोगों को सोर्स ढूंढने के लिए नीचे स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। गूगल सर्च के वीपी ऑफ प्रोडक्ट रोबी स्टेन ने एक्स पर बताया है कि कंपनी लगातार टेस्ट कर रही है कि लिंक कहां और कैसे दिखाए जाएं ताकि वो यूजर और पब्लिशर्स दोनों के लिए हेल्पफुल हों। अभी तक ये होता था कि लिंक एआई जनरेटेड आंसर के नीचे लिस्ट होते थे, लेकिन अब गूगल का जो नॉर्थ स्टार गोल है वो ये है कि इनलाइन लिंक्स बनाए, यानी कि जवाबों के अंदर ही लिंक ऐड कर दिए जाएं। लिंक्स पर क्लिक्स को बढ़ाने के मोटिव से गूगल ने AI mode में लिंक कैरोजल लॉन्च किया है, जो अभी डेस्कटॉप पर लाइव है। इसमें एक ही जगह पर कई सोर्स लिंक जो है वो दिखते हैं और हर लिंक के साथ थोड़ा सा कंटेक्स्ट भी ऐड किया जाता है। डेस्कटॉप के बाद अब गूगल इसे मोबाइल पर भी जल्दी ही लेकर आने वाला है। एक और चेंज जो गूगल ने किया है वो है एआई मॉडल को ट्रेन करना, ताकि वो ये समझ सके कि किस टाइम पे यूज़र को बाहर जाकर सोर्स देखना पड़ता है। यानी अब लिंक ऐसे पॉइंट्स पर ऐड किए जाएंगे जहां क्लिक करने की प्रोबेबिलिटी जो है वो ज़्यादा हो। तो शुरू के कुछ हफ्तों में आपको लिंक प्लेसमेंट में चेंजेस या फ्लक्चुएशंस दिख सकते हैं। और इन सब के अलावा गूगल ने वेब गाइड नाम का एक एक्सपेरिमेंट भी एक शुरू किया है। ये जेमिनी मॉडल पर बेस्ड है और लिंक को टॉपिक वाइज ग्रुप करके दिखाता है। पहले ये सिर्फ सर्च लैब में वेब टैब पर था, लेकिन अब इसको ऑल टैब्स के अंदर जो है ऐड किया गया है। मतलब आपकी डीप क्वेरीज के लिए गूगल आपको स्मार्ट लिंक क्लस्टर देगा। ये सिर्फ एक यूआई का चेंज नहीं है, बल्कि ये ब्लॉगर्स और कंटेंट पब्लिशर्स को पहले से ज़्यादा ट्रैफिक मिलने की पॉसिबिलिटीज़ को बढ़ा देता है। और जैसा कि गूगल पहले से कहता आ रहा है कि लिंक क्वालिटी इससे इम्प्रूव होगी, तो लिंक अगर आंसर्स के साथ होंगे तो बेटर सीटीआर के साथ साथ लिंक क्वालिटी भी अच्छी होगी। आपको क्या लगता है कि क्या इससे पब्लिशर्स को ज़्यादा ट्रैफिक मिलेगा या यूजर्स सीधे एआई मोड में ही अटक कर रह जाएंगे? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। Lazy Loading एक ऐसा फीचर है जिसका यूज core web vitals को सुधारने के लिए किया जाता है, लेकिन कई बार यही Lazy Loading आपकी वेबसाइट की स्पीड को कम भी कर सकती है। गूगल के दो बड़े सर्च इंजीनियर्स मार्टिन स्प्लिट और जॉन म्यूलर ने इसके बारे में एक पॉडकास्ट में बताया है। Lazy Loading का यूज हम इमेजेस के लिए करते हैं, यानी वो इमेजेस जो तुरंत स्क्रीन पर नहीं दिखती और बाद में लोड होती हैं। इसका फायदा ये होता है कि पेज के दूसरे एलिमेंट्स जल्दी लोड हो जाते हैं और यूजर पेज के साथ जल्दी इंटरेक्ट कर सकता है। लेकिन कई बार वेबसाइट ओनर पेज की सारी इमेजेस को ही लेजी लोड कर देते हैं और साथ ही हीरो इमेज जो कि यूजर को सबसे पहले दिखती है उसे भी लेजी लोड कर दिया जाता है, तो इससे फायदे की बजाय नुकसान हो जाता है। लेजी लोड का कंसेप्ट इसलिए रखा गया कि पेज पर बिलो द फोल्ड की इमेजेस देर से लोड हो जाएं, लेकिन अगर अबव द फोल्ड की इमेजेस भी देर से लोड होंगी तो विजिटर्स को स्क्रीन पर ब्लैंक स्पेसेस दिखेंगे। इससे LCP पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि LCP यानी कि Largest Contentful Paint ये मेजर करता है कि आपके पेज का सबसे बड़ा टेक्स्ट या इमेज कब स्क्रीन पर पेंट हुआ। नॉर्मल कंडीशन में ब्राउजर हीरो इमेज को सबसे पहले लोड करता है ताकि यूजर को पेज ओपन करते ही कंटेंट जो है वो दिख जाए। लेकिन अगर आपने हीरो इमेज को भी लेजी लोड कर दिया है तो ब्राउजर उसे कम प्रायोरिटी पर रखेगा तो और पहले जो है बाकी की स्क्रिप्ट्स और स्टाइल्स को लोड करेगा और हीरो इमेज बाद में आएगी, जिससे आपका जो LCP है यानी Largest Contentful Paint है वो बढ़ जाएगा, डिले हो जाएगा और core web vitals का स्कोर जो है वो गिर जाएगा। मार्टिन स्प्लिट ने इस बारे में कुछ और इन्फो भी शेयर की है और बताया है कि जो कुछ पुरानी Lazy Loading लाइब्रेरीज हैं वो असली इमेज यूआरएल को सोर्स या सोर्स सेट में सोर्स सेट आर जो एसआरसी सेट रहता है उसमें डालने की बजाय डाटा सोर्स जैसे कि कस्टम एट्रीब्यूट्स में हाइड कर देती हैं, यानी कि जो जावास्क्रिप्ट लाइब्रेरीज रहती हैं। तो गूगल का क्रोलर जब एचटीएमएल रेंडर करता है और उसे यूआरएल स्टैंडर्ड एट्रीब्यूट नहीं दिखता तो वो इमेज को इंडेक्स ही नहीं करता, जिसका मतलब ये हो जाता है कि जब जावास्क्रिप्ट से इमेज की जो ये प्रॉपर्टीज हाइड होती हैं तो वो इमेज इंडेक्स ही नहीं हो पाती। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि अब ब्राउजर खुद ही native lazy loading attribute support करते हैं और वर्डप्रेस जैसे प्लेटफॉर्म ने भी इसको डिफॉल्ट कर दिया है, तो आपको जावास्क्रिप्ट लाइब्रेरी पर डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको हीरो इमेजेस पर Lazy Loading नहीं लगाना है, साथ ही इमेजेस की हाइट और विड्थ को सेट कर दें ताकि लेआउट शिफ्ट ना हो और कंसोल में यूआरएल इंस्पेक्शन टूल से रेंडर्ड एचटीएमएल जरूर देखें।
Lazy loading पर एक मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाया है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये एंड स्क्रीन में मैं लगा दूंगा। उसके अंदर मैंने कंप्लीटली बताया है कि Lazy Loading क्या होती है और यूआरएल इंस्पेक्शन टूल का यूज कैसे करना है, तो वो वीडियो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं।